नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों अगर आप coindcx se fund withdrawal करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। जो भी आपका फंड है coindcx के अंदर, उसको आपको डायरेक्टली बैंक अकाउंट में विड्रॉल करना है तो आप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपका देख सकते हो आप वन थाउजेंड रुपीज़ है, इसको मैं बैंक अकाउंट में विड्रॉल करके आपको लाइव दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको प्रूफ भी दे देता हूं, क्योंकि इस coindcx ऐप से मैंने विड्रॉल करके अपने बैंक अकाउंट में पहले से चेक कर लिया है। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर विड्रॉल देख सकते हो, अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मेरा विड्रॉल कंप्लीटेड हो चुका है। हंड्रेड रुपीज़ का मैंने विड्रॉल बैंक में लिया था। उसके बाद दोबारा मैंने यहाँ पर विड्रॉल करके देखा है तो दो बार मैंने विड्रॉल किया है और दोनों बार मेरे बैंक अकाउंट में पैसा आ गया है। मिनिमम सौ रुपये आप यहाँ पे विड्रॉल ले सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप coindcx के अंदर आपका फंड पड़ा हुआ है तो आप इजीली अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो बिना किसी टाइम लिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उसके बाद में आपको coindcx ऐप को ओपन कर लेना है। जो भी आपका पिन है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। पिन डालने के बाद में आपका एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पर एड फंड पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका जो भी अवेलेबल बैलेंस होगा वो यहाँ पर शो करेगा। मेरा वन थाउजेंड रुपीज़ है। तो चलिए यहाँ पर मैं एक बार इसको बैक करूँगा तो यहाँ पर मुझे ऑप्शन आ जाएगा विड्रॉल फंड और एड फंड का। हमें बैंक में इस पैसे को बैंक में ट्रांसफ़र करना है तो हम यहाँ पर विड्रॉल फंड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर एंटर अमाउंट पर क्लिक करना है कि आप कितना अमाउंट आप विड्रॉल करना चाहते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं वन थाउजेंड रुपीज़ ही विड्रॉल करूँगा, ठीक है। और यहाँ पर जो प्रोसेसिंग टाइम दिखाया गया है वो चौबीस से अड़तालीस घंटे दिखाया गया है, लेकिन इतना टाइम नहीं लगता है, कम से कम दो तीन घंटे के अंदर ही आपका जो ये पैसा है बैंक में ऐड हो जाएगा, यानी बैंक में ट्रांसफ़र हो जाएगा। लेकिन मैक्सिमम आपको अड़तालीस घंटे तक वेट करना पड़ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर वन थाउजेंड रुपीज़ डाल दिया है और जो भी आपने coindcx में बैंक ऐड कर रखा होगा वो यहाँ पर शो करेगा। इसी बैंक अकाउंट में आपका पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक है। तो ये बैंक कैसे ऐड करना है, मैंने पहले से ऐड कर रखा है, कैसे ऐड करना वो मैं आगे आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर कंटिन्यू टू विड्रॉल पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपके नंबर पे ओटीपी आएगा, उसके बाद में आपको यहाँ पर ओटीपी ऑटोमेटिक सबमिट हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि प्रोसेसिंग विड्रॉल रिक्वेस्ट अड़तालीस घंटे लगेंगे मैक्सिमम, उससे पहले हो जाएगा, दो तीन घंटे के अंदर हो जाता है, और ज़्यादा लगेगा तो पाँच छः घंटे उसके अंदर आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा। आपको कोई भी टेंशन नहीं लेना है। तो अगर आपने अकाउंट पहले से ऐड नहीं कर रखा है तो यहाँ पर आप इसको मैं ओके के बटन पर क्लिक कर लेते हैं।
यहाँ पर मेरा फंड डेबिट हो गया है, बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र होने में टाइम लगेगा। तो आपको अपने यहाँ पर क्लिक करना है प्रोफाइल पे और अकाउंट सेटिंग में जाना है। यहाँ पर आपको अकाउंट डिटेल में जाना है और यहाँ पर आपको अपना नाम पूछेगा और bank account number, IFSC code डाल के आपको अपनी डिटेल सबमिट कर देनी है। आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। फिर जो मैंने प्रोसेस बताया उसी प्रोसेस से आपको अपने बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर देना है। तो इस प्रकार से आप coindcx से अपना फंड बैंक में विड्रॉल ले सकते हैं।